देखिए, इस वीडियो में आप जानेंगे कि एक SDM को क्या-क्या पावर है अवैध कब्जा संबंधी ज़मीन को विवाद खत्म करने की। कुछ सेक्शंस भी मैं इसमें आपको बताऊंगा। धारा 164 हो गया, 165 हो गया, 134 हो गया, जो कि अगर मान लीजिए ज़मीन विवाद है या मान लीजिए विवाद किसी भी प्रकार से संबंधित ज़मीन विवाद अवैध कब्जा है, तो आपका अवैध कब्जा हटवाने के संबंध में आपको बहुत ही सहायता मिलेगी। और देखिए, अगर आप जूनियर एडवोकेट है फिर तो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है। या मान लीजिए आप वकालत सीखना चाहते हैं बिना एलएलबी के, तो आप चाहें तो इस चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हो ओनली फिफ्टी नाइन रुपये में। हज़ारों लोगों ने ज्वाइन कर रखा है। इसमें आपको क्या मिलेगा, स्पेशल वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलेंगे, प्रीमियम वीडियोस के, जिसमें जो है आदेश पीडीएफ सहित आप देख सकेंगे, ठीक है, विद डिस्क्रिप्शन के, ठीक है। कमेंटों में आपके प्रश्नों के जवाब मिल जाएंगे, नए कोर्ट ऑर्डर्स और ड्राफ्टिंग भी सीखेंगे। जैसे मान लीजिए कब्जा हटवाने के लिए या मान लीजिए दावा के लिए, बंटवारा के लिए जो भी ड्राफ्टिंग होती है वो भी आपको सीखने के लिए मिलेंगी, तो भी आप कर सकते हैं। अब देखिए साथियों, सबसे पहले मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि SDM के पास बहुत सी पावर होती हैं कानूनी, जिनसे वो ज़मीन संबंधी विवाद खत्म कर सकते हैं और अवैध कब्जा भी वो हटवा सकते हैं। अब क्या-क्या होती है वो आप जान लीजिए। और देखिए, अगर आप कोई भी बेहतर कानूनी सलाह लेना चाहें या कोई डॉक्यूमेंट चेक करवाएं, ज़मीन केस करवाना चाहें, तो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथियों साथियों देखिए, एक मैं एक चीज़ आपको बता दूं, मान लीजिए कोई बंदा आपकी ज़मीन पे जबरन कब्जा कर रहा है, मान लीजिए आपका पड़ोसी जो गांठेदार है, जो भी मान लीजिए पड़ोसी सह खातेदार है उसने कब्जा कर रखा है, मान लीजिए आपके सह खातेदार है क्या भाई ने कब्जा कर रखा है, तो यहाँ पे SDM को पावर है, SDM ही आपको रिलीफ दे सकते हैं। अब दो प्रकार की पावर के बारे में आपको बताऊंगा। एक तो है एग्जीक्यूटिव, जो डायरेक्ट वो संज्ञान में ले सकते हैं। दूसरा है कि उनके न्यायालय में केस चलेगा, ठीक है, वो मैं आपको बताऊंगा। अब सबसे पहले मैं बताऊंगा साथियों डायरेक्ट तुरंत जल्दी से जल्दी कब्जा हटवाने की प्रक्रिया के बारे में। चलिए वो आप जान लीजिए, ठीक है। और देखिए, कोई भी आप बेहतर कानूनी सलाह लेना चाहें या डॉक्यूमेंट चेक करवाना चाहें तो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल, मिल जाएगा आपको। ये बार बार मैं इसलिए बताता हूँ भाई, क्योंकि कई लोग जो है भाई ध्यान नहीं देते हैं और फिर बाद में कमेंट्स में नंबर मांगते हैं। अब देखिए साथियों, ये 145 की जगह नई धारा हो चुकी है 164। अब है क्या यहाँ पे स्थिति, 164 कब लगेगी वो आप जान लीजिए। जैसे मान लीजिए प्रॉपर्टी है एक्स और आपका कब्जा है, अब मेरा नाम है बी, मैं यहाँ पे दबंगों को लेके आ रहा हूँ और आपका कब्जा हटा देता हूँ जबरन, ठीक है, दबंगई से यहाँ पे मारपीट करके हटा देता हूँ और मैं कर लेता हूँ। तो यहाँ पे SDM की एंट्री होगी, SDM को पावर है धारा 164 में। धारा 164 क्या कहती है वो देख लीजिए। यहाँ पे जहाँ भूमि या जल संबंधी विवादों से प्रशांत होना, प्रशांत भंग होना संभावना है, यानी कि अब देखिए ए और बी जब यहाँ पे लड़ाई करेंगे, जहाँ पर यहाँ पे दिक्कत होगी तो यहाँ पे प्रशांति भंग होगी, हो सकता कोई व्यक्ति कोई जनहानि हो जाए, कोई मारा जाए यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए कहा गया है, जब भी कभी किसी कार्यपालक मजिस्ट्रेट का पुलिस अधिकारी की रिपोर्ट या इंतला पर समाधान हो जाता है कि उसकी स्थानीय अधिकारिता, यानी कि उसके क्षेत्र में अधिकार, अधिकार क्षेत्र में किसी भी भूमि या जल या सीमा को लेकर ऐसा कोई विवाद वर्तमान है जिससे शांति भंग हो सकती है, तो वह ऐसा समाधान होने के आधारों को कथन करते हुए ऐसे विवाद संबंध पक्षकारों से यह अपेक्षा करते हुए लिखित आदेश देगा कि वे निर्दिष्ट तारीख को समय अपने प्लीडर या मान लीजिए अधिवक्ता द्वारा न्यायालय में हाजिर हों और विवाद की विषय वस्तु वास्तविक कब्जे से संबंधित अपने अपने दावों को लिखित पेश करें। यानी कि ए और बी दोनों कोर्ट में आए, किसका कब्जा था प्रेजेंट टाइम, वो अपना वास्तविक कब्जे के जो है साक्ष्य भी दें, ठीक है। और देखिए इसमें क्या क्या आता है वो भी यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। अब देखिए भाई एक चीज मैं आपको बता दूँ, अब क्या है, जब ए और बी आपस में लड़ रहे हैं, बी वहां पे दबंगई से कब्जा करना चाह रहा था तो SDM की एंट्री होती है और SDM को आप पावर भी देख चुके हैं। दूसरी चीज साथियों एक चीज और है कि अगर मान लीजिए ए और बी किसी एक्स प्रॉपर्टी को लेके लड़ रहे हैं, अब SDM को ये समाधान नहीं हो पाता कि ए का कब्जा पहले से था कि बी का कब्जा पहले से था, इस समाधान पे नहीं पहुंचता है तो SDM को ये भी पावर है आपके SDM को, मजिस्ट्रेट को, कि वो जो है विवाद की विषय वस्तु जो है वो संपत्ति जो है वो कुर्क करके रिसीवर भी रिसीवर भी नियुक्त कर सकते हैं। फिर मैं एक बार समझा दूँ आपको। और देखिए कोई भी आपको बेहतर कानूनी सलाह लेनी है तो हमारा कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। देखिए साथियों मैंने जैसा कि आपको बताया ए और बी आपस में लड़ रहे हैं यहाँ पे एक्स प्रॉपर्टी को लेके। अब SDM यहाँ पे आते हैं, लेकिन SDM ये नहीं पता लगा पाते हैं कि भाई ए का कब्जा था या बी बी का, ठीक है। तो यहाँ पे संपत्ति कुर्क कर देंगे। कुर्क कब तक कर देंगे पता? कुर्क करेंगे जब तक कि इसका जो है न्यायालय द्वारा समाधान नहीं हो जाता है। मान लीजिए टाइटल सूट है या मान लीजिए बंटवारा जो भी है, मान लो न्यायालय का जब तक आदेश नहीं आता तब तक के लिए कुर्क कर सकते हैं। अब कुर्क वाला भी आदेश मैं आपको पढ़वा दूं थोड़ा और समझा दूं, ठीक है। विवाद की विषय वस्तु का कुर्क करने की, रिसीवर नियुक्त करने की शक्ति अब यहाँ पे आप देख सकते हैं। यदि धारा 164 के अधीन आदेश करने के पश्चात किसी समय मजिस्ट्रेट मामले को आपत्तिक समझता है, यदि वह निश्चय करता है कि पक्षकारों में से किसी धारा 164 में यथानिर्दिष्ट कब्जा उस समय नहीं था, यदि वह अपना समाधान नहीं कर पाता है तो उस समय अब उनमें से किसका ऐसा कब्जा विवाद वस्तु पर था तो वह विवाद वस्तु को तब तक के लिए कुर्क कर सकता है जब तक सक्षम न्यायालय उस पर जो है हकदार व्यक्ति के पक्ष में अधिकारों का अवधारणा नहीं कर देता, यानी कि कोई कोर्ट ऑर्डर नहीं देता। जैसे मान लीजिए ए भी लड़ रहा है, ठीक है, एक्स प्रॉपर्टी को लेके, बी भी लड़ रहा है एक्स प्रॉपर्टी को लेके, तो ए और बी दोनों लड़ रहे हैं, SDM जो एक सौ चौंसठ के तहत ये समाधान नहीं कर पा रहे किसका कब्जा था, किसे हम कब्जा दें, तो वो कुर्की कर देंगे भाई, ना ए जाएगा ना बी जाएगा, रिसीवर नियुक्त कर देंगे। और दोनों दोनों जो है भाई वो चाहे कोर्ट में जाए, सिविल न्यायालय में जाए, या मान लीजिए जो भी सक्षम न्यायालय है न्यायालय में जाए, और उस न्यायालय में भाई जो है न्यायालय में जाके जब तक न्यायालय ऑर्डर नहीं देगा कि ए का मालिकाना घोषित किया जाता है कि बी का मालिकाना घोषित किया जाता है, तब तक इसमें बहुत ज़्यादा एक्शन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये तो हो गई दो सेक्शन, और भी सेक्शन है वो भी मैं आपको बता दूं। और देखिए मैं आपको एक चीज़ बता दूं, अगर मान लीजिए कोई भी बेहतर कानूनी सलाह या डॉक्यूमेंट चेक करवाना चाह रहे हैं तो कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और मान लीजिए अगर आप जूनियर वकील हैं या मान लीजिए बेहतर वकालत सीखना चाहते हैं, वो सीखना चाहते हैं जो कभी आपको सीनियर वकील नहीं बताएंगे, तो आप फिफ्टी नाइन रुपये में ओनली चैनल ज्वाइन कर सकते हैं स्पेशल वीडियोज़ के लिए, स्पेशल जानकारी के लिए, ठीक है। चलिए आते हैं अपने टॉपिक पर, एक टॉपिक और।
देखिए साथियों, एक धारा और है, धारा 134, ठीक है, धारा 134 यानी कि बेदखली के लिए वाद। ये यूपीआरसी की धारा 134 है, यानी कि जब भी मान लीजिए एक एक्स प्रॉपर्टी है, इस पर कोई बंदा जबरदस्ती कब्जा किए है तो बी को हटवाने के लिए जब आप केस करेंगे बेदखली के लिए, तो वो भी धारा एक सौ चौंतीस, एक सौ पैंतीस, छत्तीस यहाँ पे प्रोविज़न है, वो भी उप जिला अधिकारी, उप जिला न्यायालय, जो भी मान लीजिए उप जिला अधिकारी है वहाँ पे चलता है। जैसे उदाहरण के लिए मैं आपको बता दूँ, एक मिनट रुकिएगा साथियों, मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे मान लीजिए साथियों ये गाटा संख्या 234 है, आपका नाम है ए, आप कब्जा किए हो यहाँ पे 10 साल से, ठीक है। अब मैं यहाँ पे हटवा रहा हूँ कब्जा, 10 साल से कब्जा है। अब देखिए कृषि की ज़मीन है तो भाई मुझे तो रेवेन्यू कोर्ट्स में जाना पड़ेगा, और रेवेन्यू कोर्ट्स की धारा 134 कहती है कि भाई अगर कोई मान लीजिए कोई व्यक्ति जो है वो अवैध तरीके से आपकी ज़मीन पर अध्यासी है, यानी कि कब्जा किए हुए है, तो उसे बेदखल करने के लिए आप केस ला सकते हो धारा 134 में, ठीक है। और वो केस कहाँ चलेगा, वो चलेगा SDM के न्यायालय में। तो वही देखिए आप यहाँ पे लिखा है धारा 134 के अंतर्गत नुकसानी के लिए दायर वाद तथा 134 के उल्लिखित कार्रवाई में नुकसान की दर न्यायालय अथवा संबंधित राजस्व अधिकारी के विवेक पर होगा, लेकिन नुकसानी दर अध्यासन के प्रत्येक वर्ष के विवादित भूमि कलेक्टर द्वारा निर्धारित सर्किल रेट के अगणित पाँच परसेंट, पाँच प्रतिशत की धनराशि से कम नहीं होगी, और न्यायालय राजस्व अधिकारी जो है कारण अवलेखों जो भी वही मान लीजिए कारण अवलेखित करेगा। अब इसका नहीं मतलब वही समझिए, फिर मैं समझा दूँ। धारा एक सौ चौंतीस, एक सौ छत्तीस की प्रोविजन करती है कि भाई आप अवैध कब्जा हटवा सकते हैं, और नियम नंबर 127 ये कहता है कि भाई अवैध कब्जा जिसने किया है उससे भाई जुर्माना मुआवजा भी लगेगा साथियों, ठीक है। तो देखिए और भी मैं आपको बता दूं, धारा 24 सीमांकन मेड़बंदी वो भी पावर है। इसके अलावा भी मान लीजिए आपका विवाद हो रहा है पड़ोसी से या किसी अन्य व्यक्ति से, ठीक है, तो आप प्रशासनिक तौर पे SDM को एप्लीकेशन लेके जा सकते हैं, वहाँ पर भी आप आदेश करवा सकते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब साथियों ये है कि SDM को बहुत ज़्यादा पावर है भाई, ठीक है। SDM के पास काफ़ी पावर्स हैं कब्जा हटवाने के लिए, ठीक है, कहने का मतलब यही है, ठीक है। पुलिस को भी पावर है अवैध कब्जा हटवाने के लिए, अगर मान लीजिए कोई जबरन अवैध कब्जा कर रहा है, दबंगई कर रहा है, ठीक है ना, तो पुलिस को भी है। और जो एंटी भूमाफिया पोर्टल है उसमें भी SDM जो है वो इस टीम का अहम मेंबर रहता है, ठीक है ना। तो काफ़ी कुल मिला के ये पावर है काफ़ी लोगों को, ठीक है। और अगर कोई भी बेहतर कानूनी सलाह लेना चाहे तो कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो।